अगर आपकी स्किन भी हमेशा डल दिखाई देती है और आप भी स्किन की ड्राइनेस से परेशान हैं अगर, और उम्र से पहले आपके चेहरे और स्किन पे एजिंग के लक्षण दिखाई देने लगे हैं, चेहरे पे डार्क स्पॉट्स, झाइयाँ, झुर्रियाँ हद से ज़्यादा हो गई है, फाइन लाइंस, रिंकल्स नज़र आने लगे हैं और स्किन की ड्राइनेस से परेशान हैं आप, लेकिन गाइज आप ग्लोइंग और रेडिएंट स्किन चाहते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. Guys मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ गाजर से बनी बहुत ही बेहतरीन रेमेडी। इस रेमेडी से आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। बस आप इस गाजर से बनी रेमेडी को winter skincare रूटीन का हिस्सा बना लीजिए। चलिए गाइज हम देख लेते हैं कि गाजर से बनी इस रेमेडी को हम किस तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पे हम एक गाजर ले लेंगे, इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसको पील ऑफ कर लेंगे और इस गाजर को ग्रेट कर लेंगे। गाजर में विटामिन ए, सी, ई के भरपूर मात्रा में होता है। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है, बीटा कैरोटीन भरपूर मात्रा में होता है, जो कि हमारे चेहरे और स्किन से एजिंग के सारे लक्षण जैसे कि फाइन लाइंस, रिंकल्स, इन्हें जड़ से ख़त्म करता है। चेहरे से दाग धब्बों को ख़त्म करके चेहरे पे गजब का ग्लो लेकर आता है। सो गाइस, सर्दियों में आप इस गाजर से बनी इस रेमेडी को ज़रूर बनाइए और ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिए। इससे आपकी स्किन हेल्दी रहेगी, स्किन पे ग्लोइंग नज़र आएगी। तो यहाँ पे मैंने गाजर को ग्रेट कर लिया है। अब हम एक खाली बाउल लेंगे और, और इस तीन टीस्पून ग्रेट की हुई गाजर को हम इसमें डाल देंगे। इसी के साथ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम लाल मसूर की दाल। बस इसी मसूर की दाल के हम दो टीस्पून लेंगे और इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे। लाल मसूर दाल नेचुरल स्किन लाइटनिंग का काम करती है। ये हमारे चेहरे पे चमक को बढ़ाती है, चेहरे के ग्लो को बढ़ाती है। नेक्स्ट हम दो टीस्पून दूध लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे। दूध में लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है, जो कि हमारी स्किन के कलर को लाइट करता है, रंग को सफ़ेद करता है और चेहरे के कॉम्प्लेक्शन को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करता है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम बादाम का तेल यानी कि almond oil. One teaspoon almond oil को हम इसमें ऐड करेंगे। बादाम का तेल विटामिन ई से भरपूर होता है, इसे एंटी एजिंग ऑयल भी कहा जाता है। यह हमारी स्किन की फाइन लाइंस, रिंकल्स, झुर्रियों को हटाकर स्किन को ब्राइट करता है, स्किन से दाग धब्बों को हटाता है और स्किन को मॉइस्चराइज रखता है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम शहद। वन टीस्पून हम शहद लेंगे, उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। शहद हमारी स्किन की हर प्रॉब्लम को ठीक करता है, जैसे एक्ने, बेजान और dry skin, uneven skin tone को इवन बनाता है। शहद से स्किन पर ग्लो आता है, स्किन जवां और हेल्दी बनती है, गहराई से स्किन को ये मॉइस्चराइज करता है। बस अब हम सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो गाइज़ यहाँ पे ये रेमेडी बन के तैयार है। ये आपके चेहरे पे एक पैक का भी काम करेगी और एक स्क्रब का भी काम करेगी। गाजर में बीटा कैरोटीन भरपूर मात्रा में होता है, उसके कारण ये आपकी स्किन से झुर्रियों और फाइन लाइंस को जड़ से ख़त्म करके आपके चेहरे और स्किन को टाइट बनाता है। आप एक बार इस पैक को ज़रूर बना लीजिए और इसको ट्राई कीजिए। यह आपके चेहरे से दाग धब्बों को ख़त्म करेगा, आपके चेहरे से पुरानी से पुरानी टैनिंग को ख़त्म करेगा और आपकी स्किन को स्मूथ और साफ़ बना देगा, एकदम चमकदार बना देगा। चलिए अब हम देख लेते हैं कि हमें इसे अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है, उसके बाद में इस पैक को लेना है, इस स्क्रब को लेना है और अपने फेस पे इसको लगाना है। फिर आपको धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में 10 मिनट तक रब करते हुए मसाज करनी है। 10 मिनट मसाज करने के बाद में, रब करने के बाद में आपको 10 से 15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। यकीन मानिए गाइज, इस पैक के फर्स्ट यूज़ से ही आपको बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। बस इस रेमेडी को आपको वीक में दो बार यूज़ करना है। ये आपके स्क्रबिंग का भी काम करेगी और पैक का भी काम करेगी। गाइज ये पैक आपके चेहरे और स्किन की झुर्रियों पर, रिंकल्स पे बहुत ही मैजिकल वर्क करेगी। बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन टाइट हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा शाइन करेगी। इस पैक से आपकी चेहरे पे जितनी भी पिगमेंटेशन है, टैनिंग है, दाग धब्बे हैं, वो सब ख़त्म हो जाएंगे और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगी। आपकी स्किन पे गजब का निखार आ जाएगा, डेड स्किन सारी रिमूव हो जाएगी और आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा चमकदार बन जाएगा। बस पंद्रह मिनट बाद में धीरे धीरे आपको रब करते हुए अपने फेस को वॉश कर लेना है। आपके चेहरे पे जो चमक आएगी, जो ग्लो आएगा, उसको देखकर आप हैरान हो जाएंगे। I hope आपको ये रेमेडी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को आप पहली बार देख रहे हैं तो please with bell icon channel को ज़रूर से SUBSCRIBE कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।